दोस्तों, Lucknow और Ahemdabad की टीम के ऊपर लग सकता है एक साल का बैन और सिर्फ आठ टीमों के साथ ipl 2022 हमें होता हुआ आ सकता है नजर। मेगा ऑक्शन से पहले इस समय बहुत ही बड़ी ये खबर जो है वो निकल कर आ रही है, जिसकी पूरी डिटेल में बातचीत इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। और दोस्तों, आपके हिसाब से कितनी टीमों के साथ ipl 2022 होना चाहिए, आप कितनी टीमें देखना चाहते हैं, आप अपनी राय कमेंट कर कर जरूर बताएं। दोस्तों, रिसेंटली हमने देखा था कि ipl 2022 में दो नई टीमों का ऑक्शन जो है वो हुआ था, जहां पर Lucknow और Ahemdabad की दो टीमें जो है वो फाइनल हुई थी, जो कि ipl 2022 में एंट्री करती हुई हमें जो है वो नजर आने वाली है। जहां पर दोस्तों Lucknow की टीम की अगर बात करें तो संजीव गोयनका ने करीब इकहत्तर सौ करोड़ रुपए में इस टीम को जो है वो खरीदा था। वहीं बात करें अगर Ahemdabad की टीम की तो सीवीसी कैपिटल ने इस टीम को करीब छप्पन सौ करोड़ रुपए में जो है वो खरीदा था। लेकिन यहां पर मेगा ऑक्शन से पहले बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहां पर इन दोनों टीमों को एक साल के लिए जो है वो हटाया जा सकता है और सिर्फ आठ टीमों के साथ ये आईपीएल जो है हमें देखने को मिल सकता है। जहां पर दोस्तों खबर जो है वो है टीम Ahemdabad को लेकर। क्या है पूरी खबर आपको बताएंगे, पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा भारत की सबसे बड़ी ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म रेडी अन्ना के बारे में, जहां पर आप क्रिकेट, फुटबॉल और 160 प्लस गेम खेलकर लाखों रुपए जीत सकते हैं। ये 85 प्लस ब्रांचों पर ऑपरेट होता है। 24/7 का आपको विड्रॉल मिलेगा, रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंटेशन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो नीचे दिए गए लिंक से अभी इन्हें व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर कॉन्टैक्ट करें। अब बात करें दोस्तों पूरी खबर की, तो आपको बता दें कि Ahemdabad की टीम के जो ओनर हैं यानी कि सीवीसी कैपिटल जो है, उन्होंने कुछ ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं जो कि बैटिंग को प्रमोट करते हैं, यानी कि सट्टेबाजी को जो है वो प्रमोट करते हैं। हम सभी को पता है कि सट्टेबाजी जो है वो इंडिया में बैन है और इसी वजह से दोस्तों बीसीसीआई ने इस समय Ahemdabad की टीम के ऊपर स्टे जो है वो लगाया है और फाइनल डिसीजन अभी कुछ दिनों में यहां पर बीसीसीआई अपना जो है वो सुनाने वाली है। इसके अलावा दोस्तों एक बड़ा हिंट जो है वो ये भी निकल कर आया कि बीसीसीआई ने Lucknow की जो टीम है उन्हें कहा है कि अभी वो कोई भी स्टेटमेंट जो है वो ना दे, इस समय वो कोई भी बयान जो है वो ipl 2022 को लेकर ना दे कि वो किसी प्लेयर को टारगेट कर रहे हैं या किसी प्लेयर को उन्होंने जो है वो अप्रोच किया है। और ऐसा इसलिए क्योंकि Ahemdabad की टीम अभी तक फाइनल नहीं हुई है कि वो टीम ipl 2022 खेलेगी या फिर नहीं। और ऐसे में दोस्तों अगर Ahemdabad की टीम के ऊपर बैन लगता है तो यहां पर Lucknow की टीम को भी एक साल का इंतजार करना पड़ सकता है और एक और बार आईपीएल हमें आठ टीमों के साथ ही होता हुआ नजर आ सकता है। अब देखते हैं दोस्तों आने वाले टाइम में क्या अपडेट जो है वो निकल कर आती है, क्या फैसला बीसीसीआई जो है यहां पर लेती है। ये बड़ी खबर यहां पर निकल कर आ रही थी जो कि हमने आपको दी। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह से अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।